बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा टॉपिक है that is about type of different parsers और उसके बाद हम देखेंगे कि फ़र्स्ट एंड फॉलो सेट क्या होते हैं। तो इस लेक्चर को कंटिन्यू करने से पहले हम प्रीवियस लेक्चर का थोड़ा सा देखते हैं कि हमने प्रीवियस लेक्चर में क्या चीज़ें डिस्कस की थी। प्रीवियस लेक्चर में हमने डिटर्मिनिस्टिक और नॉन डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर को डिस्कस किया था और हमने ये देखा था कि आपके पास जो नॉन डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर है उसकी इम्प्लीमेंटेशन मुश्किल है, क्योंकि इसमें आपको बैक ट्रैकिंग चाहिए होती है। तो हम कोई भी नॉन डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर होगा, उसको पहले डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर में कन्वर्ट करेंगे और उसके बाद हम उसकी इम्प्लीमेंटेशन करेंगे। तो उसका जो मेथड था वो हमने देखा था कि आप किस तरह से किसी नॉन डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर को डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसका अल्टीमेट बेनिफिट यही था कि आपके पास एक तो आपका जो Parsr है या जो कंपाइलर है उसकी टाइम कम्प्लेक्सिटी कम होगी और उसके साथ ही आपको ये डिटरमिन करने में कोई मसला नहीं होगा कि एक इनपुट के अगेंस्ट कौन सी प्रोडक्शन सेलेक्ट की जाएगी। तो आज हम जो हमारे आज के कंटेंट्स हैं वो हम सबसे पहले देखेंगे कि हमारे पास मुख्तलिफ़ तरह के कौन कौन से parsers हैं और एक इंपॉर्टेंट चीज़ के टॉप डाउन और बॉटम अप Parsr में क्या फ़र्क है। उसके बाद हम देखेंगे LL1 Parser को। LL1 Parser के लिए आपको क्या क्या रिक्वायरमेंट चाहिए हैं, कौन कौन सी चीज़ें आपको रिक्वायर्ड हैं और उसके बाद हम देखेंगे फ़र्स्ट एंड फॉलो को कि फ़र्स्ट और फॉलो क्या है और उसको हम क्यों कंस्ट्रक्ट करते हैं और वो किसी भी ग्रामर का फ़र्स्ट एंड फॉलो किस तरह से कंस्ट्रक्ट होता है। सो, अगर आप parsers को देखें तो आपके पास दो तरह के parsers हैं मेनली। एक Parsr है एक टॉप डाउन Parsr और एक है आपके पास बॉटम अप parsers. अब टॉप डाउन Parsr में फर्दर आपके पास दो टाइप्स हैं, with full back tracking and without back tracking. और इसी तरह से विदाउट बैक ट्रैकिंग की फर्दर दो आपके पास टाइप्स हैं, that is recursive descent parsing and LL1 parsing. LL1 parsing में आपको रिकरियन या रिकर्सिव Parsr नहीं है, जबकि ये एक सिंपल Parsr है। इसी तरह से आपके पास जो बॉटम अप Parsr है उसमें आपके पास दो तरह के मेन parsers हैं। एक आपके पास Parsr है एल आर Parsr यानी left to right parser and second is operator precedence parser. तो बॉटम अप parsers को हम शिफ्ट रिड्यूस या एस आर Parsr भी कहते हैं, क्योंकि वो शिफ्ट और रिड्यूस के बेस पे इम्प्लीमेंटेशन कर रहे होते हैं। इसी तरह से आपके पास जो एल आर Parsr है उसके फर्दर थ्री टाइप्स हैं, S L R one, L R zero and C L R one. हम फर्दर फर्दर हर एक parsers को डिटेल में डिस्कस करेंगे।
तो सबसे पहले हम देखते हैं कि टॉप डाउन और बॉटम अप Parsr में फ़र्क क्या है। अगर आप टॉप डाउन Parsr की बात करें तो हम पार्सिंग को रूट से स्टार्ट करते हैं, यानी हम उसको एक नॉन टर्मिनल सिंबल एस से स्टार्ट करते हैं और जो भी हमारे पास इनपुट है उस इनपुट की बेस पे हम डिसाइड करते हैं कि हमने इसके बाद कौन सी प्रोडक्शन चूज़ करनी है। यानी अगर आप टॉप डाउन parsers की बात करें तो आपके पास एट एवरी पॉइंट हम ये डिसाइड करते हैं कि हमने कौन सी प्रोडक्शन चूज़ करनी है, और हम इस तरह की टॉप डाउन पार्सिंग में हम रूट से बॉटम की तरफ या रूट से लीफ नोड्स की तरफ मूव करते हैं। इस तरह की जो पार्सिंग होती है इसको हम कहते हैं टॉप डाउन पार्सिंग। इसी तरह से अगर आप बॉटम अप पार्सिंग की बात करें तो हम लीफ नोड से स्टार्ट करते हैं और जो हमारे पास नॉन टर्मिनल जो टर्मिनल सिंबल्स हैं उनको हम नॉन टर्मिनल सिंबल के साथ रिप्लेस करते हैं और इसी तरह हम रूट की तरफ मूव करते हैं। तो अब एक सिंपल हम ग्रामर से इसको समझने की कोशिश करते हैं। आपके पास ये एक ग्रामर है जिसमें आपके पास तीन नॉन टर्मिनल सिंबल हैं, एस, ए एंड बी, और आपके पास इसमें तीन प्रोडक्शन है। एस के अगेंस्ट आपके पास एक प्रोडक्शन है, ए के अगेंस्ट आपके पास दो प्रोडक्शन है और बी के अगेंस्ट आपके पास एक प्रोडक्शन है। और जो आपके पास इनपुट है that is A B B C D E. अब देखते हैं कि आपके पास टॉप डाउन Parsr किस तरह से काम करेगा। सबसे पहले आप रूट से स्टार्ट करेंगे, रूट इज एस, और उसके बाद आप इनपुट की बेस पे डिसाइड करेंगे। जो आपके पास इनपुट है ए, इसकी बेस पे डिसाइड करेंगे कि आपने इनमें से किस प्रोडक्शन को चूज करना है। तो अगर आप देखें तो एस के अगेंस्ट सिर्फ आपके पास एक ही प्रोडक्शन है और आप इसी प्रोडक्शन को चूज कर सकते हैं क्योंकि ये जो प्रोडक्शन है वो स्मॉल ए से स्टार्ट हो रही है। उसके बाद अगर आप देखें तो हमने एस के अगेंस्ट एक प्रोडक्शन को चूज किया है, that is small A, capital A, capital B and small E. अब इसके बाद आपके पास इस जो करंट आपके पास स्टेटस है उसमें आपके पास दो नॉन टर्मिनल सिंबल हैं, एक आपके पास ए है और एक आपके पास बी है, और अभी तक आपके पास सिर्फ जो ए इनपुट है वो पार्स हुई है। अब जो नेक्स्ट इनपुट है that is B. अब आपने डिसाइड करना है कि आप इनमें से किस नॉन टर्मिनल सिंबल को फर्दर एक्सपेंड करेंगे। तो अगर आप देखें तो हम पहले ए को एक्सपेंड कर रहे हैं विथ ए बी सी यानी capital A small B and C और उसके बाद हम फर्दर एक्स को एक्सपेंड करेंगे with A with B A को हम फिर बी के साथ एक्सपेंड कर रहे हैं और आखिर में हम बी को डी के साथ एक्सपेंड करेंगे। तो इस तरह से आपके पास जो इनपुट है वो आपके पास पार्स हो जाएगी। इसमें एक चीज़ समझने की है कि आपके पास जो इसमें पार्सिंग हो रही है टॉप डाउन पार्सिंग में, अगर आप उसको देखें तो वो जो पार्सिंग है वो लेफ्ट से राइट की तरफ हो रही है, लेफ्ट टू राइट Parsr. अगर आप इसको थोड़ा सा इमेजिन करें तो आपने सबसे पहले एस के साथ small A, capital B, capital B और ई को आपने रिप्लेस किया, उसको एक्सटेंड किया, और उसके बाद आपने ये जो लेफ्ट साइड पे ए है इसको फर्दर एक्सपेंड किया with A B and C, और उसके बाद आपने फिर जो लेफ्ट साइड पे ए है उसको फर्दर एक्सपेंड किया विद बी। अब आपके पास लेफ्ट साइड पे कोई भी नॉन टर्मिनल सिंबल नहीं है, अब आपके पास सिर्फ एक नॉन टर्मिनल सिंबल बचा है बी, जिसको आपने फर्दर डी के साथ रिप्लेस किया है। तो एक्चुअली जो आपके पास टॉप डाउन parsers होते हैं they are left to right parsers, यानी ये आपके जो नॉन टर्मिनल सिंबल्स हैं उनको लेफ्ट से राइट की तरफ टर्मिनल सिंबल या प्रोडक्शन के साथ चेंज करते हैं। इसी तरह से जो बॉटम अप Parsr है, बॉटम अप पार्सिंग में आपके पास सबसे पहले लीफ नोड पे टर्मिनल सिंबल्स होते हैं और उसके बाद आप रूट की तरफ मूव करते हैं और इन टर्मिनल सिंबल्स को आप नॉन टर्मिनल सिंबल के साथ रिप्लेस करते जाते हैं। अगर आप इसमें देखें तो हम बी को ए के साथ और इस तरह डी को बी के साथ और इसी तरह अब हम ए, बी और सी को रिप्लेस कर रहे हैं विद ए, और उसके बाद हम A, capital B, small E और ए को रिप्लेस कर रहे हैं विद एस, जो कि आपके पास पहली प्रोडक्शन है। तो बॉटम अप Parsr में आप लीफ से स्टार्ट करते हैं और रूट की तरफ मूव करते हैं। इसमें दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो बॉटम parsers हैं, अगर आप इनको थोड़ा सा इमेजिन करें तो ये आपके पास राइट से लेफ्ट की तरफ मूव करते हैं, यानी they are right to left parsers but in reverse order. इसको हम थोड़ा सा फर्दर आगे एक एग्जांपल से समझते हैं।
जैसे हमने कहा कि टॉप डाउन पार्सर जो है वो लेफ़्ट टू राइट है। अगर आपके पास देखें तो आपके पास जो ए है जो कि लेफ़्ट साइड पे है, इसको हमने पहले चेंज किया है with A B and C. अब उसके बाद आपके लेफ़्ट साइड पे एक और नॉन टर्मिनल सिंबल है ए। अब इसी नॉन टर्मिनल सिंबल को हम बी के साथ रिप्लेस करेंगे और अब आपके पास सिर्फ बी बचा है, तो अब आप इसको रिप्लेस करेंगे विद डी। तो आपके पास जो रिक्वायर्ड इनपुट है वो पार्स हो जाएगी, लेकिन हमने यहाँ पे लेफ़्ट टू राइट पार्सिंग की है। तो जो टॉप डाउन parsers है they are also called left to right parsers. इसी तरह से जो आपके पास बॉटम अप parsers हैं ये आपके पास राइट टू लेफ्ट पार्सिंग करते हैं, but obviously they are in reverse order, यानी ये आपके पास लीफ से स्टार्ट करेंगे और रूट की तरफ जाएंगे। इसको अगर आप एग्जांपल से देखें तो आपके पास ये इनपुट थी, तो इसमें आपने पहले बी को रिप्लेस किया है विद डी और उसके बाद आपने ए को रिप्लेस किया है विद ए बी सी और फिर आपने ए को रिप्लेस किया है विद बी। तो आपके पास ये जो parsers हैं ये राइट से लेफ्ट की तरफ पार्सिंग कर रहे हैं। इसलिए जो आपके पास बॉटम अप parsers हैं इनको आप आर एल parsers भी कहते हैं। आप एग्जांपल से दे सकते हैं। सबसे पहले हमने बी को रिप्लेस किया है विद डी, उसके बाद हमने ए को रिप्लेस किया है, बी को रिप्लेस किया है विद ए, और उसके बाद हमने फर्दर ए को एक्सटेंड रिप्लेस किया है विद ए और आखिर में हमने एस के साथ रिप्लेस किया है। ओके, अब आते हैं LL1 parser की तरफ। So LL parser, LL1 parser are actually left to right parser and one means they have one look ahead, यानी इनके पास सिर्फ एक टाइम पे एक ही टोकन होगा। अब इन parsers को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको चार मेन चीज़ें रिक्वायर्ड हैं। एक आपके पास स्टैक होगा, एक आपके पास इनपुट बफर होगा और एक आपके पास LL1 parser होगा और एक आपको LL1 parsing table required होगा। जो बफर है उसमें आपके पास इनपुट होगी और इसी तरह से आपके पास जो स्टैक है उसमें आप प्रोडक्शंस को पुश करते जाएंगे। तो जो इनपुट है उस बफर में जो आपके पास लास्ट सिंबल होगा वो हमेशा डॉलर होगा, यानी इनपुट बफर में हम खुद डॉलर रखेंगे एंड पे और इसी तरह से स्टैक के एंड पे भी हम डॉलर रखेंगे। इसका मकसद ये है कि हमें ये पता हो कि हमने कब इनपुट ख़त्म की, यानी हमारे पास इनपुट कब ख़त्म हुई, और इसी तरह से जो आपके पास स्टैक है उसमें कब हमारे पास जो प्रोडक्शंस हैं वो ख़त्म हुई हैं। तो हम दोनों साइड्स पे डॉलर रखेंगे। ओके, इसके बाद हम फर्दर मूव करते हैं। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है L L one parsing table. जब ये L L one parsing table L L one parsing table आप कैसे बनाएंगे, अब इसकी तरफ आते हैं। स्टैक आपको पता है, इनपुट बफर का आपको पता है, L L one parser का पता है, क्योंकि ये एक सिंपल Parsr होगा जिसके अंदर ग्रामर डिफाइंड होगा। ये हम पहले से पढ़ते आए हैं, ग्रामर के थ्रू आप Parsr डिफाइन करते हैं। इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है that is L L one parsing table. अब L L one parsing table को आप कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, इसके लिए आपके पास दो फंक्शंस हैं, first and follow function. First and follow function के थ्रू आप पार्सिंग टेबल की इंप्लीमेंटेशन करते हैं या पार्सिंग टेबल को बिल्ड करते हैं। अब फर्स्ट क्या है? फर्स्ट का मतलब यह है कि आपके पास कोई भी प्रोडक्शन है तो अगर आप किसी नॉन टर्मिनल सिंबल को एक्सपेंड कर रहे हैं तो कौन सा ऐसा टर्मिनल सिंबल है जो हमेशा उसके स्टार्ट में आएगा। यानी आपके पास कोई भी नॉन टर्मिनल सिंबल हो, उस नॉन टर्मिनल सिंबल को जब आप फर्दर एक्सपेंड करेंगे तो आपके पास हमेशा सबसे पहले कौन सा ऐसा टर्मिनल सिंबल आएगा, उसको हम कहते हैं that is the first of that particular non terminal symbol. यानी अगर आप इस कहें whatever string is derived from a non terminal symbol, non terminal symbol से कोई भी स्ट्रिंग ड्रा होगी तो उसके स्टार्ट में हमेशा कौन सा टर्मिनल सिंबल आएगा, that will be first. अगर आप यहाँ पे देखें तो इस पर्टिकुलर ग्रामर में तो आपके पास टोटल पांच नॉन टर्मिनल सिंबल हैं, इसमें एस, ए, बी, सी और डी है। तो अगर आप एस की बात करें कि एस का फर्स्ट क्या होगा, इसका मतलब ये होगा अगर हम एस को एक्सपेंड करें तो हमारे पास कौन सा ऐसा टर्मिनल सिंबल होगा जो हमेशा सबसे पहले आएगा उस पर्टिकुलर स्ट्रिंग में। ऑब्वियसली एस जो है वो सिर्फ small A, capital A, B, C और डी के साथ रिप्लेस हो सकता है। तो आप एस को जब भी रिप्लेस करेंगे तो आपके पास जो स्ट्रिंग आएगी उसमें जो स्मॉल ए है वो सबसे पहले होगा। तो उसका मतलब है जो एस का फर्स्ट है वो ए है। ये देख लें, एस का जो फर्स्ट है वो ए है, क्योंकि आप एस से जितनी भी स्ट्रिंग्स ड्रा करेंगे वो स्ट्रिंग्स सारी ए से स्टार्ट होंगी। इसी तरह अगर आप ए की बात करें, कैपिटल ए की, तो कैपिटल ए जो है वो बी के साथ रिप्लेस हो रहा है। इसका मतलब है आप कैपिटल ए से जितनी स्ट्रिंग ड्रा करेंगे उसके स्टार्ट में हमेशा बी आएगा। इसी तरह अगर आप बी के फर्स्ट की बात करें तो उसके स्टार्ट में हमेशा सी आएगा, और इसी तरह सी के स्टार्ट में हमेशा डी आएगा, और इसी तरह डी के स्टार्ट में हमेशा ई आएगा।
तो फर्स्ट आपके पास सेट वो होता है जिसमें वो सारे सिंबल्स होते हैं जो कि किसी भी नॉन टर्मिनल सिंबल में से जितनी भी स्ट्रिंग ड्रॉ होती हैं वो उसके स्टार्ट में आ सकते हैं। लकीली ये जो आपके पास ग्रामर है इसमें आपके पास फर्स्ट हर सिंबल का जो फर्स्ट है उसमें सिर्फ एक ही नॉन टर्मिनल सिंबल है। ये नॉन टर्मिनल सिंबल एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। इसको ज़रा एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। अगर आप यहाँ पे देखें तो आपके पास जो स्टार्ट है एस, अब एस जो है वो कैपिटल ए बी और सी डी के साथ रिप्लेस हो सकता है। तो अगर आप अगर इस पहले प्रोडक्शन में देखें तो आपको कोई ऐसा टर्मिनल सिंबल नज़र नहीं आ रहा जो कि हमेशा स्टार एस को रिप्लेस करने से आए। तो इसका मतलब ये होगा अगर आपके पास कोई टर्मिनल सिंबल नहीं है तो अब आप जो आपके पास पहला नॉन टर्मिनल सिंबल है उसके फर्स्ट को चेक करेंगे और उसका फर्स्ट इस एस का फर्स्ट बन जाएगा। जैसे आपके पास जो एस है वो ए बी सी और डी के साथ रिप्लेस हो रहा है। अब जो ए है वो नॉन टर्मिनल सिंबल है, तो अब ए का जो फर्स्ट है वो बी है। इसका मतलब है जब भी आप एस को ड्रॉ करेंगे तो आपके पास ए बी सी और डी आएगा। हालांकि ए बी सी डी और सारे नॉन टर्मिनल हैं, लेकिन ए को जब आप फर्दर एक्सपेंड करेंगे तो आपके पास बी आएगा। तो इसका मतलब है जब आप एस से कोई स्ट्रिंग ड्रा कर रहे होंगे तो उस स्ट्रिंग के स्टार्ट में हमेशा बी आएगा, तो बी जो है वो उसका आपके पास फर्स्ट होगा। इसी तरह से ए का फर्स्ट भी बी होगा, बी का फर्स्ट सी, सी का फर्स्ट डी और डी का फर्स्ट ई। अब ये एक इंटरेस्टिंग एग्जांपल है। अगर आप इसमें देखें तो हमने थोड़ा सा ग्रामर को चेंज किया है। ये प्रीवियस ग्रामर की तरह से ही है, लेकिन हमने यहाँ पे ए को बी और एप्सिलॉन के साथ रिप्लेस किया है। तो अब अगर आप ए की बात करें तो ए में आपके पास या तो बी आएगा या आपके पास एप्सिलॉन आएगा, दोनों फर्स्ट में यही है। इसी तरह से बी का फर्स्ट आपके पास सी होगा, सी का फर्स्ट डी होगा और डी का फर्स्ट ई होगा। अब आते हैं एस के फर्स्ट की तरफ। अगर आप देखें एस का जो फर्स्ट है वो एक्चुअली ए है। बाकियों का भी हम छोड़ देते हैं क्योंकि उसके फर्स्ट में ए ही आ रहा है। तो अब अगर आप देखें तो ए का जो फर्स्ट है वो है बी और एप्सिलॉन। तो इसका मतलब है आपके स्टार्ट में बी आ सकता है, ए का जो फर्स्ट है उसमें बी आ सकता है और एप्सिलॉन। जब आप एप्सिलॉन यहाँ पे पुट करेंगे ए की जगह तो ए जो है वो वैनिश हो जाएगा, ए डिलीट हो जाएगा क्योंकि आपने एक जगह एप्सिलॉन पुट किया है। अब आपके पास एस के फर्स्ट में बी आ रहा है। अब बी का जो फर्स्ट है वो सी है, तो अब आपके पास बी और सी आपके पास एस के फर्स्ट में आएंगे। मैं इसको दोबारा रिपीट करता हूं, इस प्रोसेस को समझे। आपके पास एस के फर्स्ट में ए आ रहा है। अब ऑब्वियसली जो ए है, बल्कि इस पूरे को हम करते हैं, आपके पास एस के फर्स्ट में ए, बी, सी और डी आ रहे हैं। अब ए चूंकि नॉन टर्मिनल सिंबल है तो इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं विद बी और एप्सिलॉन। अगर हम इसको बी के साथ रिप्लेस करें तो अब आपके पास जो स्ट्रिंग बनेगी वो बनेगी स्मॉल बी और उसके बाद कैपिटल बी, सी और डी। इसका मतलब है अगर आप उसको बी के साथ रिप्लेस करेंगे तो एस के फर्स्ट में बी आएगा। लेकिन यहाँ पे ए के अगेंस्ट एक और चॉइस भी है, वो चॉइस है एप्सिलॉन की। जब आप ए के अगेंस्ट एप्सिलॉन पुट करेंगे तो ये जो ए है ये ख़त्म हो जाएगा, ये वैनिश हो जाएगा। अब बी जो है वो आपके पास, यानी अब आपके पास जो प्रोडक्शन बनेगी वो कुछ इस तरह से बनेगी, S can be derived with B, C and D, क्योंकि आपने ए को डिलीट कर दिया है बाय यूजिंग एप्सिलॉन। तो अब जो एस का फर्स्ट है वो बी का फर्स्ट होगा। अब बी का फर्स्ट क्या है? बी का फर्स्ट है आपके पास सी, तो आपके पास बी और सी आपके पास एस के फर्स्ट में आएंगे, बी और सी। ओके जी, इसके बाद हम चलते हैं फॉलो। अब फॉलो क्या है? आपके पास जब भी आप कोई प्रोडक्शन या कोई भी स्ट्रिंग ड्रा कर रहे होंगे तो किसी भी नॉन टर्मिनल के बाद जो सिंबल आएगा वो उसका फॉलो होगा। फर्स्ट जो था वो उससे पहले और फॉलो जो है वो उसके बाद। इसको हम समझते हैं। If a non terminal alpha follows a non terminal B, यानी अगर आप यूं कहें कि आपके पास एक नॉन टर्मिनल सिंबल अल्फा है और इसी तरह आपके पास नॉन टर्मिनल सिंबल बीटा है, तो ये कुछ इस तरह से है, बीटा पहले है और अल्फ़ा उसको फॉलो कर रहा है। तो जो फॉलो ऑफ बी होगा वो फर्स्ट ऑफ अल्फ़ा होगा। क्यों होगा? क्योंकि बी के बाद जो आ रहा है वो अल्फ़ा आ रहा है, और बी के बाद वो सारे सिंबल्स आ सकते हैं जो कि अल्फ़ा के फर्स्ट में होंगे, फर्स्ट ऑफ अल्फ़ा। क्योंकि हमें पता है कि फर्स्ट का मतलब ये है कि अल्फ़ा जिन सिंबल से स्टार्ट हो सकता है वो अल्फ़ा का फर्स्ट है। ऑब्वियसली अल्फ़ा जो है वो बीटा के बाद है, तो अब बीटा का फॉलो क्या है, वो अल्फ़ा है, और अल्फ़ा एक नॉन टर्मिनल सिंबल है, तो आपके पास फर्स्ट ऑफ अल्फ़ा जो है वो बीटा का फॉलो होगा। इसको ज़रा एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। और इसी तरह से इसमें एक और रूल भी है कि अगर आपके पास कोई ऐसा हो जिसमें आपके पास जो अल्फ़ा हो वो लास्ट नॉन टर्मिनल सिंबल हो एक प्रोडक्शन में, यानी इसको यहाँ पे देखें जैसे यहाँ पे है, इस अगर आप प्रोडक्शन को देखें तो अगर हम यहाँ पे बी का फॉलो निकालेंगे तो जो चूँकि बी जो है वो इस प्रोडक्शन के लास्ट में है, तो अब बी के बाद क्या हो सकता है, बी के बाद आपके पास जो राइट साइड पे ई है उसका फॉलो हो सकता है, क्योंकि हमें पता है कि आपके पास इनपुट में हमेशा आखिर में डॉलर होगा और उसके बाद एस होगा। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है किसी भी नॉन टर्मिनल सिंबल के बाद, तो जो लेफ्ट साइड पे आपका नॉन टर्मिनल सिंबल है उसका जो भी फॉलो है वो इसके फॉलो में आ जाएगा। अब अगर इस प्रोडक्शन को देखें तो आपके पास ए का जो फॉलो है वो आपके पास बी है, क्योंकि ए के बाद बी आ रहा है, ठीक है। और अगर यहाँ पे ही हम एफ का फॉलो निकालना चाहें तो एफ के बाद बी यहाँ पे आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि बी का जो फर्स्ट है वो एफ का फॉलो है। ओके, ज़रा इसको एग्जांपल से समझते हैं। आपके पास ये एक ग्रामर है और इसमें हम सबसे पहले देखते हैं कि फॉलो किस तरह से होगा। तो आपके पास जो एस का फॉलो है, एस का फॉलो हमेशा एक डॉलर साइन होगा, क्योंकि हमने कहा है आपके पास बफर में डॉलर होगा और हम उसमें जो पहली चीज़ सेंड करेंगे that will be S. Stack की बात हो रही है, not buffer, stack. Stack में आपके पास आखिर में डॉलर होगा और उसके ऊपर हम हमेशा जो स्टार्ट सिंबल है उससे स्टार्ट करेंगे एस। तो इसका मतलब है एस के बाद हमेशा डॉलर होगा, डॉलर लाजमी होगा। तो इसका मतलब है एस के फॉलो में जो है आपके पास डॉलर होगा। इसी तरह से अब अगर आप ए की बात करें, ये जो ए है ए। अब इस ए के फॉलो में बी, सी और डी है। इसका मतलब ये है कि ये जो बी है इसके फर्स्ट में जो कुछ आ रहा है वो ए का फॉलो है। बी के फर्स्ट में सिर्फ सी आ रहा है, इसका मतलब ये है कि ये आपके पास ए के फॉलो में आएगा, लिखा हुआ भी है फर्स्ट ऑफ बी। इसी तरह से जब आप बी की बात करेंगे तो बी के बाद सी है, सी बी को फॉलो कर रहा है, तो जो फर्स्ट ऑफ सी होगा that will be follow of B. इसी तरह से नेक्स्ट आप सी और डी को चेक करें तो सी के फॉलो में डी आ रहा है, तो जो भी फर्स्ट ऑफ डी होगा that will be follow of C. अब ये जो लास्ट है डी, डी जो है ये आपके पास डी के बाद आपको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है, डी के बाद कोई नॉन टर्मिनल सिंबल नहीं है। तो हमने जो दूसरा रूल पढ़ा था कि आपके पास अगर अल्फा जो है वो लास्ट है राइट साइड पे, उसका जो फॉलो है जो लेफ्ट साइड पे सिंबल है उसका फॉलो होगा। तो जो डी है उसका जो फॉलो है वो एस का फॉलो होगा, और एस का फॉलो क्या है हमारे पास, डेट इज डॉलर। तो ये आपके पास डॉलर आएगा। That's it जी। आज तक हमारा यही एक टॉपिक था कि हम फर्स्ट और फॉलो को डिटेल में डिस्कस कर लें। फर्स्ट और फॉलो हमें चाहिए होगा जब हम सिंबल टेबल बना।